बहुत बहुत धन्यवाद सभापती महोद्या वक्रतुंड महाकाय सूर्य कोटी संप्रभा निर्विघनम कुरुमेदेवा सर्वकारियेशु सरवदा गनेश चतूर्थी पर हम सब लोग पुरानी लोग सभा के भवन को छोड़ कर नए भवन के अंदर हम सब लोगों ने परवेश किया है और उसमें सबसे पहले जो बिल आया है वो महिला आरक्षन पर आया है इस बात के लिए मैं पुरे हिंदुस्तान की महिलाओं को बहुत-बहुत बधाई देना चाहती हूँ और मान्य परधान मंत्री जी को तही दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ आदरनिय सबापती महोदे ये एक एतिहासिक बिल है और भारत की महिलाएं आश्वस्त थी कि ये काम अगर कोई कर सकता है तो आदरनिय परधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी जी कर सकते हैं क्योंकि बीते काल खंड में भारतिय जंता पार्टी ने जितने भी संकल्प किये हैं उन सब को सिद्ध करने का काम अगर किसी ने किया है तो हमारे आदरनिय परधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी जी ने किया है हमारी भाजपा की सरकार ने किया है संकल्प से सिध्धी की और मैं कहना चाती हूँ सबापती महोदे कि ये अमरित काल की बेला है इस अमरित काल में हम जिस तरह से शने शने विक्सित भारत की तरफ बढ़ते जा रहे हैं उसी की एक बानगी है कि ये जो बिल इस नई लोग सबाप के अंदर प्रस्तुत हुआ है आदरनिय सबापती महोदे सबसे पहले हमारे दूबे जी ने हमारी पार्टी की तरफ से इसमें अपने विचार रखे और उन्होंने बताया कि उनके माता जी एमस में एड्मिट है तो मैं भी ये कहना चाहती हूँ कि हम जिस उम्र में है मेरी माता जी भी हॉस्पिटल में एड्मिट है और वहां से मुझे लगता है कि वो अपनी बेटी को बोलते हुए जरूर देख रही होंगी उन्होंने नो महिने तक मुझे अपनी कोक के अंदर रखा और हर मा अपने बच्चे को कोक में रखती है एक मा जो है उसका फ्लेश और ब्लड वो लड़के को भी उतना ही मिलता है जितना लड़की को मिलता है तो इसलिए मा प्रकृती ने कोई भेद भाव जो है मेरे अंदर जो आतम विश्वाश पैदा किया हम लोग चार बहन भाई हैं सबापती मोदे दो बहने और दो भाई लेकिन हमें आज तक ये महसूस नहीं हुआ कि हम महिलाए हैं या हम लड़की हैं तो किसी भी मामले में हम कमतर हो सकती है तो जो आतम विश्वाश हमारी माता जी ने क्योंकि मा प्रथम गुरू होती है हमारे अंदर पैदा किया उसको हमारे आदर ने परधान मंत्री जी ने और हमारे संगठन ने समझा और परखा और 2014 के अंदर दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी भार्थे जनता पार्टी ने मुझे अपना अबिन अंग बनाया मैं तहे दिल से इस बाट के लिए भार्थे जनता पार्टी का धन्यवाद करना चाहती हूँ सभापति महदे सभापति महदे नारी को देवी की तरह पूझा जाता है हमारे प्राचीन उसमें आपने सुनाई होगा हम कहते हैं कि या देवी प्रपन नार्थ हरे प्रसीद प्रसीद देवी मात्र जक्त वखिलस से प्रसीद विश्वेशरी पाही विश्वम तो मिश्वरी देवी चराचरस से इस पूरे चराचर के अंदर जो है वो माप्रकर्ति म भगवती है जो विराजमान होती है बिना किसी भेदभाव के होती है लेकिन सवापती मौदे मुझे बहुत अफसोस है इस बात का कि आज हम उस मंत्र से यहां पहुच गए हैं जिसमें हम कहते हैं कि उसे हम पर तो देते हैं मगर उड़ने नहीं देते हमारी बेटी बुलबु है मगर पिंजरे में रहती है हम कहां से कहां पहुच गए सवापती मौदे मैं यह कहना चाहते हूं सवापती मौदे कि आज जो यह बिल यहां पर प्रस्तुत हुआ है आज रानी लक्षमी बाई सरोजनी नाइडू अरुना असफ अली सुमित्रा महाजन जी सुश्मा सवरा जी हमारी सुचेता के प्लानी जी जो की हर्याना सही थी कल्पना दत्ता जी और हमारी बहुत सी फ्रीडम फाइटर्स जिन्होंने बहुत महनत की आज वो बहुत इस बात को लेकर सुकून महसूस कर रही होंगी कि आज जो है यह बिल 27 सालों के बाद लोग सभा के अंदर जो उन्होंने 5000 गाउवासियों को एकत्रित किया और जब अंग्रेजों ने देखा कि 5000 जो है वो भारतिये इस तरह से एकत्रित हो गए हैं तो उन्होंने गोलियां चलानी शुरू कर दी सभापती मौदे मातंगनी हाजरा जो थी उनके हाथ में तिरंगा था एक एक करके तीन गोलियां उनको लगी लेकिन वो जमीन पर गिर गई उन्होंने तिरंगे को नीचे नहीं गिरने दिया ऐसी ऐसी हमारी फीर्डम फाइटर हमारी जो महिला विरांगनाए हैं उन्होंने इस देश के लिए अपनी कुर्बानी दी है तो मैं सभापती मौदे ये कहना चाहती हूँ कि हम आज जो इस पीजों लेकर आए हैं हमें हर किसी को गलों से उपर उठकर इसका समर्थन करना चाहिए सभापती मौदे मैं अपने अपने सावापती मौदे मुझे बोलने दीजे ये महिलाओं का बिल है और आप अगर महिलाओं को ऐसे रोकेंगे तो मुझे रखने बहुत सी महिलाओं को इसमें तकलिफ होगी प्रोग्रेस अगर किसे ने चिंता की तो बाबा साव भीमराव अमेट करने की जो थी बाब फुले ने की सवीतर भाई फुले ने की बाबा साब ने कहा था कि I measure the progress of a nation by degree of progress it's women have achieved और अगर किसी ने चिंता की है तो हमारे परधान मंतरी आदर ने श्रीम नरेंदर मोदी जी ने की है 2007 के अंदर जब वो गुजरात के अंदर मुख्य मंतरी थे तो उन्होंने women को महिलाओं को जो है वो reserve guard जो वहाँ पर जो guard है forest guard वहाँ पर नुक्त किया सबापती मोदी वो ऐसा शेतर था जहां पर पुरुष परधान पुरुष शेतर है लेकिन फिर भी महिलाओं को 2007 के अंदर मानिये परधान मंतरी जी ने उस समय में जो है वहाँ पर नुक्ती दी थी और आज अगर हम देखें तो भारती जंता पार्टी की सरकार में मानिये परधान मंतरी मौदी जी के नेतरतों में आप यह देखिए कि हर्याना की धर्ती से वेटी बचाओ वेटी पढ़ाओ का नारा दिया गया और उस समय में 2014 के अंदर जो सेक्स रेशो 918 पूरे भारत वर्ष के अंदर आज 2022-23 के अंदर वो 933 है और हर्याना के अंदर जो 871 थ खते भी हैं इसके सासत में कहना चाहते हो सबापती मौदे कि हमारे मंतरी मंडल में आज 12 महिलाएं हैं हमारे सबसे ज yap jeśli बड़ी सरकार बनी थी तो उसमें जो है वो चाहे विरेश मंतराले था चाहे वो उसमेरक्षा मंतराले था वो महिलाओं के पास था आज सबसे ज़र राजय पाल जो है वो हमारी सरकार में हैं ये औहदे ही हैं जो बताते हैं लफ़े बया को खास ये औहदे ही हैं जो बनाते हैं लफ़े बया को खास वरना कौन सुनता है यहां औरत की बात मानिए सभापती मौदे इसके साथ साथ मैं आपको कहना चाहती हूँ कि इसलिए यह जरूरी है कि ओहदे मिलने चाहिए राजनिती के अंदर महिलाएं आगे आनी चाहिए नहीं तो उनकी बात कोई नहीं सुनता है सभापती मौते मैं कहना चाहती हूँ 2004 के अंदर UPA सरकार जो common minimum program के अंदर वो सबसे पहले उन्होंने रखा था कि हम वह में resolution bill लेकर आएंगे और 2006 मई 2008 के अंदर राज्य सभा में table किया गया और उसके बाद 9 मई 2008 को standing committee को भेज दिया गया 17 दिसंबर 2009 को standing committee standing committee ने अपनी report दी और फरवरी 2010 को union cabinet ने approval दी सभापती मौते 9 मार्च 2010 को राज्य सभा में पास किया गया 186 एक लेकर मैं सबसे पहले तो बल कि ये देखना चाहती हूँ कि वो एक महानुभाव कौन था जिसने महिला reservation bill के खिलाफ वोट किया इसके साथ सभापती मौते है मैं कहना चाहती हूँ कि लोग सब हमें ये रिपोर्ट किया गया आप समप किजिए प्लीज सभापती मौते सिर्फ मेरे को दो मिनट वोट चाहिए communicate किया गया लेकिन उसके उपर उसको consider नहीं किया इस बाद का जवाब Congress Party को देना पड़ेगा सभापती मौते है लास्ट में लास्ट में कहना चाहती हूँ कि देखे महिलाएं जो है लास्ट में बस एक इक इसके एक सकंद मिना जी कि जो ये बिल लाया गया है इसमें हर दल से उपर उपके सभी महिलाओं को जो है बढ़ चलकर हिस्सा लेना चाहिए बहुत अच्छे एक छोड़ी सी कवीता दो लाइनों में खतम करना चाहती हूँ जिसको अमिताब चंजी ने गाया है कि तु खुद की खोज में निकल तु किसलिए हताश है तु चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है जो तुझे से लिपती बेड़ीयां समझना इनको वस्तर तू जो देडियां पिखाल कर बना ले इनको शस्तर तू तु खुद की खोज में निकल तु किसलिए हताश है तू चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है भाद भाद धन्यवास अब धन्यवाद